नमस्कार दोस्तो दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हो मेरे इस खुबसुरत एडिनियम प्लांट पर धेर सारे मिली बग ने एटेक कर दिया है दोस्तो मैं कुछ दिनों के लिए बाहर गया था और ये जो मेरा अफेक्टेट प्लांट है वो बिलकुल हाईविसकस याने की गड़हल के प्लांट के पास ही था क्योंकि आप सब जानते हैं कि मिली बग मैक्सिमम हाईविसकस के प्लांट पर एटेक करता है तो सायद इसी वज़े से मेरे इस प्लांट की सारे नए बर्ड्स और उसके लिवस पर मिली बग लग गए है और ये डीजिस ऐसा डीजिस है कि उस पर कोई भी पैस्टी साइट्स 100% असर नहीं करता इसका एक उपाई है अगर मिली बग की मातरा बहुत ज़्यादा हो तो वो ब्रांचिस ही कट कर दे लेकिन मेरी इस ब्रांच पर धेर सारे फ्लावर्स आये हैं तो मैं इसे कट भी नहीं कर सकता लेकिन इसका एक बहुत ही सिंपल उपाई है जो मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा जिससे सिर्फ दो ही मिनिट में सारे मिली बग निकल जाएंगे तो देखते रहे मेरा ये वीडियो और हाँ दोस्तो अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब जरू करें और मेरे इस वीडियो को लाइक करना भी ना बुले तो चलिए दोस्तो अब मिली बग से छुटकारा पाने के लिए सबसे आसान तरीका देखते हैं सबसे पहले आप हलका सा पानी जहाँ पर मिली बग ने एटेक किया हो उस जगह पर डाले ताकि मिली बग थोड़े से विचलिट हो जाए उसके बाद पानी का फोर्स बढ़ाईए और जहाँ पर मिली बग हो उस जगह पर 5 मिनिट तक फोर्स पुली पानी का स्प्रे करें पानी के फोर्स से सारे मिली बग पानी के साथ नीचे गिर जाएंगे और क्योंकि यह मिली बग उड़ नहीं सकते और जड़ा चल भी नहीं सकते तो यह फिर से हमारे प्लांट पर पहुंच नहीं पाएंगे जब तक सारे मिली बग इस बर्ड और लिव से निकल न जाए अब पानी को फोर्स पुली स्प्रेक करते रहे तो दोस्तो देखिए सिर्फ दो ही मिनिट में इस एडिनियम के प्लांट पर जो मैंने स्टार्टिंग में मिली बग दिखाए थे वो सारे मिली बग जैसे गाया भी हो गए हैं और मेरे जो बर्ड से उसको भी कोई नुकसान नहीं हुआ तो कुछी दिनों में अब धेर सारे इस पर फ्लावर्स आएंगे तो दोस्तो है ना ये बिल्कुल आसान तरीका थेंक्स पर वाचिंग